नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है indiandiscovery92 के अंदर। और आप भाई मेले ख़त्म हो चुके हैं सारे, और मेले ख़त्म होने के बाद में आप देख रहे हो वही फार्म के जो घोड़े हैं उन घोड़ों की भाई सीरीज। आज मैं आया हुआ था पंजाब, और भाई पंजाब में आया हुआ था इमरान भाई के पास में। तो वैसे तो भाई इमरान भाई को काफ़ी लोग जानते भी हैं, और हमारे इमरान भाई भाई मेरे को लगता है कि मशहूर हैं। कोई भी कंट्रोवर्सी वीडियो आवे या फिर कोई आदमी सच बोले तो मेरे को लगता है कि उसका हौसला कोई बढ़ाए या ना बढ़ाए, इमरान भाई ज़रूर बढ़ाते हैं ना। और मेरे को लगता है कि ये करना भी चाहिए। पर हमारी ये मान के चलो कि घोड़ा मार्केट की दुर्भाग्य है कि जो आजकल सच बोलता है ना, उसके यहाँ कोई ना तो लाइक करने वाला है ना शेयर करने वाला है। तो इमरान भाई थैंक यू, ऐसे लोगों का आप हौसला बढ़ाते हो। तो इमरान भाई मैं चाहूँगा सबसे पहले एक बार अपना पूरा नाम बताएं, फार्म का नाम बताएं और अपने जो पिंड की जो लोकेशन है वो बताएं, फिर हम आगे लोगों को चैंपियन बच्चा भी दिखाएंगे।
सभी भाइयों को सलाम अलैकुम, राम राम, सत श्री अकाल।
बिल्कुल।
मेरा नाम है Imran Kaler और मेरा फार्म Sakhi Stud Farm है मेरी बेटी के नाम पे।
बिल्कुल। हम्म
और ये लोकेशन है खन्ना में, खन्ना से एक किलोमीटर महज पड़ता है मेरा गांव ललहेड़ी गांव, और जो फार्म है वो खन्ना में ही है।
ओके। तो फार्म अभी नया बना रहे हो इमरान भाई है?
हाँ, फार्म मैं नया बना रहा हूँ। हाँ जी।
तो अभी काम चालू है?
काम चालू है, चल रहा है काम, अभी भी चल रहा है।
कितने दिन में बन के तैयार हो जाएगा?
अभी भी मेरे हिसाब से एक डेढ़ महीना दो महीने लग जाएंगे।
तो अभी फार्म पे कितने हैं टोटल घोड़ा घोड़ी की बात करें तो?
फार्म पे तो अभी दो हैं, एक घोड़ा है, एक घोड़ी, एक बच्ची है, फिली है।
एक बच्ची है।
हाँ।
तो हम लोगों को आज इस वीडियो के अंदर जो बच्चा दिखाने वाले हैं, क्या नाम है इसका?
इसका नाम है जी ऑल इंडिया चैंपियन आरपी।
आरपी।
हाँ।
और आरपी का बाप कौन है?
इसके बाप का नाम है जी ऑल इंडिया चैंपियन अठारह मार, उसका नाम है काजिम।
काजिम, जो महाराष्ट्र में ही है, अजीज भाई के पास में।
हाँ। अजीज़ भाई के पास। हाँ।
और मेरे को अभी लगता है कि काजिम घोड़ा भी हिंदुस्तान की शायद ही ऐसी कोई रिंग हो जिसमें भिड़ा नहीं हो,
बहुत अच्छा घोड़ा, उस, उस जैसा घोड़ा ही नहीं मैंने देखा कभी।
क्योंकि मेरे को पता है कि जब मैं महाराष्ट्र गया था तो सबसे पहले वीडियो बनाई थी काजिम की।
हाँ, उसके सब फैन हैं।
अगर बात करें माँ की तो आरपी की माँ कौन है?
उसकी माँ ही नूरी, मज्जू के लाइन की।
नूरी। ओके, तो वो किसके पास में है अभी?
वो चल गई, वो रही नहीं अब।
कितना टाइम हो गया?
उसको अभी छः महीने हो गए कम से कम।
छः महीने। तो किसके पास में थी नूरी?
वो इमरान भाई के पास थी।
इमरान भाई के पास में।
हाँ।
तो यानी कि ये होम ब्रीड है इमरान भाई के,
ये इमरान भाई का बच्चा है जी, इमरान भाई की जान है जी।
इस इसमें बसती है इमरान भाई की जान, ऐसे बोल सकते हैं।
हाँ, इम, हाँ, इमरान इमरान भाई की जान बसती है इस घोड़े में।
तो बाकी जो ब्रीड हुआ है ये इमरान भाई के फार्म पे ही हुआ है।
इमरान भाई के फार्म पे ब्रीड हुआ।
तो कितना टाइम पहले ये अपने पास में आ गया?
ये इसको डेढ़ महीनों अभी जो शो ख़त्म हुए ये फरीदकोट का, उसके बाद जो मेरे पास आ गया।
तो क्या है उम्र में बात करें तो अभी आरपी चौंतीस महीने का।
ये चौ चौंतीस महीने का हो गया पूरा। हाँ, अभी सिक्सटी फाइव है इसकी।
और हाइट में बात करें सिक्सटी फाइव है।
हाँ हाँ।
पर आपके सामने छोटा क्यों लगता है घोड़ा?
मेरी छः फुट तीन इंच हाइट है, इसलिए छोटा पड़ जाता है मेरे आगे।
तो इसलिए छोटा पड़ जाता है।
मेरा स्टाफ की भी छः फुट हाइट है, उसको जो साथ में रखा हुआ लड़का।
तो आपको छोटा आदमी नहीं मिला क्या कोई?
छोटा आदमी मिला ही नहीं जी।
क्यों?
छोटा आदमी थोड़ा ज़्यादा तीखा ज़्यादा होता है, भाग जाता है।
अच्छा तो पकड़ के रखा करो ना।
पकड़ के कैसे रखे, पैसे बढ़ाना पड़ता है तभी रुकते हैं। जी पैसे ही सब कुछ पकड़ा है।
अच्छा ये है क्या? फिर ये कि आपसे, आपके यहाँ से ज़्यादा का अगर 500 किसी ने दे दी तो फिर भग जाएगा, आपने अगर पैसे बढ़ा भी दिए तो
हाँ तो फिर नया ले आएंगे, क्या करें,
फिर कब तक लाते रहोगे नया?
जब तक <laughs> पैसे बढ़ाते रहेंगे हम। <laughs>
<laughs> तो बाकी बात करें हम जैसे आरपी की, तो मेरे को लगता है कि 5 रिंगों में ये बच्चा है जो विनर बना हुआ है।
विनर बना है।
तो एक बार इसकी जो विनर वाली वो जो है उसके बारे में बताओ, क्या जर्नी रही है इसकी विनर में? पहले कौन से शो में विनर बना, फिर लास्ट कौन से शो में विनर बना, या बीच में जो भी शो में विनर बना हो उनके बारे में बताओ जरा।
सबसे पहले तो ये पुष्कर में बना, जो गवर्नमेंट शो होता है ना वहाँ पर पुष्कर में, वहाँ पर सत्तर घोड़ों में ये फर्स्ट रनर अप रहा।
हम्म, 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 बिल्कुल।
उसके बाद ये सहारनखेड़ा में टू टीथ में फर्स्ट रनर अप रहा।
हम्म,
उसके बाद ये पंजाब आ गया, ये आरपी के शो, आरपीजी के शोर में वहाँ पर चैंपियन बना वहाँ पर घोड़ा लुधिया लुधियाना शो में।
हम्म, लुधियाना शो में, बिल्कुल।
उसके बाद पूना ले गए इसको सीधा, तो वहाँ पर ये टू टीथ में फर्स्ट रनर अप रहा, उस दो दांत में, हाँ।
हम्म, हम्म, दो दांत में, ओके।
उसके बाद ये दो दांत में ये फिर इसको फरीदकोट ले आए हम, फरीदकोट से वहाँ पर चैंपियन हो गए, फिर मेरे पास फार्म पे आ गया।
हम्म, तो मेरे को लगता है कि इन बीच में तो यानी बहुत ट्रैवलिंग की है इस बच्चे ने।
हाँ, कम से कम दस हज़ार किलोमीटर ट्रैवलिंग की है इसने, और वेट भी बहुत कम हो गया था इसका।
हम्म, अभी तो मेरे को लगता है गर्मी के हिसाब से सेट है।
हाँ वेट अभी ठीक है इसका गर्मी के हिसाब से, ज़्यादा भी बढ़ाएंगे तो आगे गर्मी आ रही है, अगर ज़्यादा कम भी करेंगे फिर भी दिक्कत आती है।
हम्म,
नॉर्मल वेट है इसका।
तो जैसे इमरान भाई ये दूसरे नंबर पे ही आया 3-4 शो में, ठीक है, तो क्या पढ़ाई लिखाई में थोड़ी कमी रह गई या फिर और कुछ बात थी?
हम्म। पढ़ाई लिखाई में तो कमी अच्छी थी, ठीक थी, थोड़ी सी बस यही प्यार में कमी रह गई जी।
हाँ हाँ, अच्छा,
हाँ ये भी लोगों के साथ थोड़ा सा प्यार ज़्यादा था हमारा।
हाँ हाँ हाँ, स्पॉन्सरशिप दी क्या नहीं दी?
नहीं नहीं, तभी तो घोड़ा हमारा ये सेकंड आया।
फिर तो आना था यार सेकंड नंबर पे।
हम्म।
चलो कोई नहीं, फिर फर्स्ट ही है वो,
हाँ फर्स्ट ही है हमारे लिए तो, फर्स्ट सब लोगों को पता फर्स्ट है।
क्योंकि देखो बिना जैक जुगाड़ के अगर घोड़ा सेकंड आ रहा है तो वो फर्स्ट ही है।
हाँ फर्स्ट ही है, हाँ, क्योंकि किसी को कोई पैसा नहीं दिया हमने, हमने घोड़ा प्रेजेंट किया है, जाके घोड़ा दिखाया है, तो घोड़ा अपने बलबूते पे जीता है, अगर जीता है।
हम्म, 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 हम्म। और मेरे को लगता है ये भी इमरान भाई का नसीब बोल सकते हैं कि उनके घर पे पैदा हुआ, और मेरे को लगता है कि उनके घर पे कुछ ही टाइम में ये बच्चा पूरे हिंदुस्तान में उसने इमरान भाई का नाम करा।
हम्म। ऐसा घोड़ा प्रेजेंट करके मुझे इमरान भाई ने गिफ्ट किया। और मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, पंजाब में काजिम का बच्चा सिर्फ मेरे पास ही है, एक इकलौता है, किसी के पास नहीं है, वो भी पांच बार शो जीता हुआ, ऑल इंडिया चैंपियन।
हम्म, हम्म, इकलौता है। हम्म, हम्म। तो अभी इसकी कवरिंग स्टार्ट की है कि नहीं की है?
अभी आपके फ़ोन वीडियो के माध्यम से बताएंगे, अभी इसकी कवरिंग स्टार्ट कर दी है हमने।
तो क्या फीस रखी है?
इसकी इक्यावन हज़ार फीस रखी है,
तो कम काय को रखी है?
कम इसलिए रखी है अभी जैसे नए फार्मर्स हैं, घोड़े हैं जिनके पास घोड़ियाँ अच्छी हैं, भी थोड़ी बहुत ही घोड़ियाँ बढ़ जाएंगी तो आगे रख देंगे, फीस ज़्यादा रख देंगे।
हम्म हम्म तो नए की फार्मर्स की चिंता क्यों कर रहे हो तुम, जब दूसरे ही नहीं कर रहे तो?
मेरा दोस्त है, उसने बोला था भाई कितनी फ़ीस रखी है इसकी, मैंने बोला भी इक्यावन हज़ार फीस ठीक है।
हम्म हम्म
वो बोला भाई टट्टुओं की एक एक लाख हो रहा है, ये तो फिर भी पांच बार का शो बना हुआ विनर है, तो इसकी तो एक लाख डेढ़ कम से कम डेढ़ लाख रखो।
हम्म
मैं कहा हमारी इतनी औकात नहीं है, हमने स्टाफ भी देखना है, हमने फार्म भी देखना है, मेंटेनेंस भी देखनी है।
और मेरे को लगता है कि देखो कम फीस रखने से लोगों को अगर फ़ायदा मिलता है तो क्या दिक्कत वाली बात है।
हाँ,
और मेरे को लगता है कि इक्यावन हज़ार रुपये भी कम नहीं होते भाई।
अब तक अब तक हम घोड़ों को ही थोड़ा खाते थे, ये तो हमारा शौक़ है।
हाँ हाँ
अगर किसी की घोड़ी आ भी जाएगी हमारे पास, मत ले उस पर, ठीक नहीं?
बिल्कुल भाई, ये कि घोड़ों से नहीं चल रहा अपना।
नहीं नहीं, घोड़ों से नहीं चलता, घोड़ा अल्लाह ने चलाया हमारा तो बहुत अच्छा शुक्र मनाते हैं। उसके आगे भी जितना दिया सरकार ने मुझको उतनी मेरी औकात नहीं है।
बिल्कुल। बाकी अगर बात करें जैसे घोड़ा रखते हुए आपको कितना टाइम हो गया?
घोड़ा रखते तो मुझे दस साल हो गए जी। मुझे मैं हॉर्स राइडिंग करता हूँ बहुत ज़्यादा।
हम्म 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 हम्म
मेरे पास घोड़ा है एक, हमारे घर का ही घोड़ा है, वो उस पर मैंने बहुत हॉर्स राइडिंग की है।
अच्छा, आपके पास में पहले कोई घोड़ा होगा?
मेरे पैर पहले घोड़ा था।
तो पहलवानी कितने टाइम की है इमरान भाई?
पहलवानी भी मैंने कम से कम दस बारह साल की है।
दस बारह साल।
हाँ, कम से कम पाँच सौ कुश्ती लड़ी है।
कितनी कुश्तियाँ लड़ी होगी? पाँच सौ कुश्तियाँ।
हाँ, नहीं अभी मेरे कंधे में ऑपरेशन, मेरे चोट लगी थी, मेरे कंधे के तीन ऑपरेशन हुए हैं, दो दिल्ली एम्स में हुए हैं तो एक मुंबई में करवाया था, जब जाके कंधा ठीक हुआ।
तो अभी भी लड़ते हो क्या अभी बंद कर दी? हम्म अच्छा, तो पहलवानी की वजह से ही लगी थी
हाँ, पहलवानी की वजह कुश्ती में ही लगी थी, फरीद को अपना अपना जम्मू में।
जम्मू में?
हाँ, जम्मू में।
तो पूरे मेरे को लगता है पूरे ऑल ओवर इंडिया में कुश्ती लड़ी है क्या?
मैं पूना में लड़ी है, बारामती में लड़ी है, कर्नाटक में गया, बेलगांव में कुश्ती लड़ी है, अपने तो आपके यूपी में भी कुश्ती लड़ी है, हाथरस में लड़ी है, मतलब कि उधर अलीगढ़ वगैरह सारे एरिया में कुश्ती लड़ी है, दिल्ली में भी।
हम्म हम्म अब 500 कुश्ती, मेरे को लगता है 500 कुश्ती लड़ी है तो कितने एरिया, कम से कम नहीं तो साढ़े चार सौ पाँच सौ एरिया तो आपने सर्च कर ही लिए होंगे।
हाँ हाँ हाँ।
तो इमरान भाई, जैसे अगर बात करें घोड़ा मार्केट की, जैसे 10 साल आप इस घोड़ा मार्केट में आपको हो गए हैं ना, कैसा रहा आपका खुद का पर्सनली अनुभव?
हम्म। भाई बहुत चेंजिंग हो रही, हर एक साल चेंजिंग हो रही है पंजाब में, क्योंकि लोग बोलते हैं पंजाब ट्रेंड सेट करता है घोड़ों की लाइफ में, दुनिया में।
हम्म बिल्कुल। हम्म
आज से दस साल पहले घोड़े कहाँ थे और आज घोड़े कहाँ हैं, और इसमें ठगी भी चलती आ रही है बार बार।
हम्म हम्म
और जो अच्छे अच्छे अपने आप को खब्बी खान मानते हैं ना, उनको भी ठगियाँ लगती है अभी।
क्यों क्यों आपको भी लगी है क्या?
हमें मुझे भी लगी है।
तो आप बता क्यों रहे हो यार, बदनामी नहीं हो जाएगी ऐसे?
बदनामी क्या हो जाएगी बताओ भाई। हाँ, नए आदमी को बताना चाहिए भाई ठगी से कैसे बचे, मुझे कैसे ठगी लगी।
तो आज के तो आज के टाइम में कौन बताता जिसके साथ ठगी हो जाती है वो चुपचाप आ वो तो चुपचाप बैठ जाता है, उसको ऐसा लगता है कि बदनामी नहीं हो जावे हमारी।
नहीं हम बताएंगे, नहीं नहीं हम बताएंगे ना, जो नया आदमी आएगा हम बताएंगे भाई तुम्हें ते तू ठगी से कैसे बचेगा।
तो आपके साथ कैसे बच गई थी ठगी?
मेरे साथ जी मेरे कंधे का ऑपरेशन हुआ था, मैं बॉम्बे रहता था, वहाँ पर ऑपरेशन करवाया, तो उधर ही मैं तीन चार महीने बॉम्बे पूना में ही रहा।
हम्म हम्म
उसके पीछे जो मेरा आदमी रखा हुआ था उसने मेरे सारे घोड़े पीछे से भेज दिए। वो थोड़ा नशे वगैरह करता था, थोड़े विश्वास पे रखा हुआ था, वो अच्छे अच्छे फार्मों में काम भी किया उसने।
अच्छा। हम्म हम्म।
अच्छा घोड़ा था, नाक का बहुत अच्छा घोड़ा था, तो उसने पीछे से बेच दिया, घोड़ी बेच दी, बच्ची बेच दी, एक काले कांटी की बच्ची थी वो मार दी।
हम्म
तो उसके बाद फिर घर वाले बोले भी क्या करें, मैं कहा चलो छोड़ दो इसका, क्या करें, पीट के भी क्या निकालेंगे इसका।
बिल्कुल। तो कुछ बोला नहीं उसको वैसे?
तो क्या बोला आपको अभी भी मिलता है भाई, चलो कोई बात नहीं, मार दी मार दी, सोलह सतारह लाख ख़राब करना तो कर दिया।
जो नसीब में होंगे ही नहीं तो फिर क्या कर सकते हो उसका?
ये आशिकी होती है भाई। अभी मैं अभी अभी जाके फिर फार्म बनाया।
तो अभी भी घर वाले सपोर्ट करते हैं कि थोड़ा सा नाटक करते हैं?
हाँ मेरे पापा सपोर्ट करते हैं, तो मेरे घर वाले सपोर्ट करते, मेरी वाइफ सपोर्ट करती है मुझे।
तो घोड़ा मार्केट में जैसे आप कह रहे हो कि ठगी बच जाती है, हमारे बहुत सारे घोड़े वाले कहते हैं कि ठगी क्यों बच जाती है? बोले ये तो नया बंदा खुद जा रहा है, अपनी मर्जी से लेके आ रहा है, तो ठगी कहाँ से हुई? ये कहते हैं कि नहीं कहते?
ठगी हाँ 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 मैं बहुत सुनता हूँ, हाँ हाँ सुनता हूँ।
आप भी इंटरव्यू सुनते हो, सुनते हो ना? तो आदमी कहता है कि भाई नया आदमी खुद फार्म पे गया, मैंने उसको बुलाया नहीं, उसने खुद ने लिया, खुद ने अपने बैंक अकाउंट से पैसे निकाल के दिए, तो फिर ठगी बच कैसे गई?
हाँ भाई ये देखो, एक गुल्फा गैंग, आपने भी शायद एक बार बात छोड़ी थी गुल्फा गैंग की। ये पंजाब में हर एक स्टेट में गुल मतलब कि हर एक डिस्ट्रिक्ट में गुल्फा गैंग बैठा है, ठीक है।
हम्म हम्म
ये आदमी जब नया आता है ना, भी मे आप मेरे पास आए तो मैं दस आदमियों को फ़ोन खड़काऊंगा, भी मैं तेरे तेरे पास इसको लेके आऊँगा।
हम्म अच्छा, ऐसा भी होता है क्या?
हाँ उसके पास लेके जाएंगे, बस सबसे पहले भी ये घोड़ा देखो, अच्छा नहीं, अरे अच्छा नहीं, अच्छा, वो दूसरे के पास लेके जाएंगे, उसको बोलेंगे यार तुझे देखो मैं कितने फार्म पे विजिट करवाया है, अब दे मैं तुझे ऐसे फार्म पे लेके जाऊंगा भी तुझे पसंद आएगा ही आएगा।
अच्छा। हम्म हम्म
क्योंकि जो नया आदमी है उसके आँखों, उसके मतलब कि उसके सामने वो घोड़ा तो घोड़ा ही है, चाहे वो टट्टू है चाहे वो घोड़ा है।
बिल्कुल। हम्म
डेफिनेशन ही यही बात है, मतलब कि आने वाले टाइम में जो जो टाइम आ रहा है ना आने वाला, जो नया यूथ बहुत इधर आ रहा है, तो वो बोल रहा था भाई ठीक है भाई मुझे ये बच्चा दे दो।
हम्म हम्म हम्म
चलो वो बच्चा दो तीन महीने रखता है अपने आराम से, तो वही बच्चा उतने उसने उतने भी बिक जाता है उसका, वो ही बिकाता है।
बिल्कुल। हम्म
उसके बाद वो बोलते हैं भाई मुझे अच्छा जानवर लेके जाओ, फिर फिर उसको वो टट्टू दबाते हैं, ठीक है।
हम्म
वो जो दो तीन लाख का, दो लाख का, डेढ़ लाख का चीज़ होती है ना, उसको पाँच छः लाख की चीज़ दबाते हैं, फिर ठगी बचती है असली।
हम्म
ठगी एकदम नहीं बचती, ठगी को टाइम लगता है, छः सात महीने एक साल लगता है ठगी को।
यानी ठगी का भी एक प्रोसेस है, जैसे फोन अपडेट होता है ऐसे ठगी का भी एक अपडेट है, यानी कि यानी पहले ठगी में भरोसा बनाया जाता है, फिर पीठ पे चक्कू मारा जाता है।
प्रोसेस है, हाँ इसका प्रोसेस है, प्रोसेस है, भरोसा बनाया जाता है, प्यार बनाया जाता है, ठीक है, घर पे बुलाया जाता है, भाई बनाया जाता है, चेला बनाया जाता है, सब कुछ बनाते हैं इसमें, बाप भी बनाते हैं कहीं तो।
हम्म
<laughs>
<laughs> फिर उसके बाद में गेम बसता है यानी कि।
उसके बाद गेम मस्त है।
तो इमरान भाई जैसे इस घोड़ा मार्केट में जैसे आप बोल रहे हो कि भाई ठगी बच जाती है, मैं तो इतने फार्मों पे जाता हूँ, साल में कोई दो तीन बंदे ही बोलते हैं कि यार घोड़ा मार्केट में ठगी बच जाती है, तो और क्यों नहीं बोलते?
हम्म,
आप ही क्यों बोल रहे हो? यानी कि आप क्यों यानी कि ऐसे बोलते हो कि फटी में टांग अड़ा रहे हो एक तरीके से लोगों के, जो लोगों के हिसाब से बोले तो लोग कहते हैं ना कि भाई साहब ये ठगी चल रही है, चलने दो ना, तुम, तुम्हारे क्या जा रहा है।
हाँ बात ऐसी है भाई, देखो जैसे ना मेरे जैसा आदमी है, मेरे मेरे को मुझे मैं हल्की फुल्की चीज़ लेनी है यार, मैं तो कोई घर पे शौक की चीज़ लेनी है, शौक के लिए लेनी है, वो वो ज़्यादा शिकार होता है ठगी के लिए।
हम्म हम्म हम्म।
जिसने जो अच्छे फार्म में चले जाता है ना, जो अच्छी उसका बाप उसकी माँ देख के करेक्टर देख के चीज़ लेता है, वो कभी उसके साथ कभी ठगी नहीं बजेगी। ये जो गुल्फा गैंग वालों के पास चला गया ना, ठगी को सौ परसेंट बजेगी ही बजेगी।
तो कैसे पहचाने कि गुल्फा गैंग का मेंबर कौन है? कोई सील थोड़ी लगी हुई है उनके।
मैं सीधा बोलता हूँ अच्छे फार्मों में जाओ, ठीक है, जैसे गैरी भाई का फार्म हो गया, जैसे पंजाब में बहुत अच्छे अच्छे फार्म है, कम दू, दू, दूसरी स्टेट से आते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म। तो लोग तो ये कह देंगे ना कि आप गैरी भाई के दोस्त हो इसलिए गैरी भाई का फार्म बता रहे हो और किसी का नहीं बता रहे हो।
नहीं और सारे फार्म है, कितने अच्छे अच्छे फार्म है पंजाब में, कहीं भी जाओ फार्म अच्छे अच्छे हैं, ठीक है ना।
हम्म तो यानी गुल्फा गैंग वालों से आदमी बचे बस, यानी कि है।
हाँ, गुल्फा गैंग वाले आदमी बचे वहाँ से।
तो आप क्या मानते हो वैसे घोड़ा क्या है, मारवाड़ी घोड़ा क्या है ये बताओ।
मारवाड़ी घोड़ा तो मुझे भी नहीं पता चला, बारह साल हो गई।
क्यों यार ऐसे क्या कर रहे हो यार, लोगों को तो पता है कान ऐसे होने चाहिए, सूम बड़े होने चाहिए, लेंथ लंबी होनी चाहिए और पता नहीं क्या नेक का कर्व होना चाहिए।
हाँ पुट मेरे पास ये घोड़ा जेड ब्लैक है, ठीक है।
हाँ हाँ।
मुझे आदमी एक बोला ये मारवाड़ी प्योर नहीं है, मैंने बोला नहीं भाई ये नुकरा है, तुम्हारी आंखों में थोड़ा सा काला मोतिया उतरा है, ठीक है।
हम्म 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 हाँ हाँ
ये मारवाड़ी, बोला मारवाड़ी क्या होता है, किसको पता ही नहीं किसी को आदमी को।
हाँ हाँ।
बोला उसको पा चार पैर वाइट और माथे पे ब्लेस, वो मारवाड़ी होता है।
हम्म
मैं कहा ये तो ट्रेंड अभी चला है चार पाँच साल से, पहले तो ट्रेंड ब्लैक घोड़ों का, नीले घोड़ों का यही ट्रेंड था।
हम्म हम्म
अभी अभी तो अभी ट्रेंड है लाइन का, जिसके बाद लाइन अच्छी खड़ी है, अच्छी अच्छी मतलब टूटी टूटी घोड़ियाँ लाइन की हैं, वो अच्छे अच्छे बच्चे दे रही है, ठीक नहीं।
हम्म हम्म। तो यानी कि ट्रेंड के हिसाब से चलना चाहिए।
ट्रेंड के हिसाब से भी चलना चाहिए और लाइन को देख के चलना चाहिए। अब तो लाइन का और डीएनए का काम चल पड़ा सारा।
तो डीएनए सही है कि नहीं है?
डीएनए सही है, और डीएनए भी, भी मैंने सुना है दो दो आ, इनकी फेडरेशन बने हुए हैं, डी डीएनए एक से पास कर देते हैं, एक से फेल कर देते हैं।
ऐसा भी हो जाता है क्या?
ऐसा ही हो रहा है, आपको भी पता ही है।
<laughs>
अगर एक से फेल होगा दूसरे के पास चले जाते हैं, भाई मेरा मेरा घोड़ा पास करो।
हम्म
अच्छे अच्छे हो ही रहे हैं, आपको भी पता ही है। अच्छे अच्छे घोड़े जो झूठ बोल के बेचे हुए हैं वो घोड़े फेल हो रहे हैं सारे।
हम्म। पर चलो, पर अपना तो यही मानना है कि भाई जो भी लोग हैं इस मार्केट में आ रहे हैं उनको आगे कैसे बढ़े इस चीज़ पर काम करो, क्योंकि देखो ठगी बजाना आसान है, पर मेरे को लगता है कि एक ठगी बजने से पांच लोग तो खराब होते ही होंगे, क्योंकि जिसके साथ बसती है ना वो कम से कम पांच आदमी खराब कर देता है।
हाँ। नहीं नहीं, जो नया लड़का
तो इसमें भाई हमारा घोड़ा वालों का ही नुकसान है और किसी का नुकसान तो नहीं है।
भाई नए आदमी का ठगी मारते हैं, शौक ही मार देते हैं, वो आने वाले दस पीढ़ियों को बताता है घोड़ा मत रखना,
और चीख चीख के और बताता है।
और चीख चीख के बताता है, बोलने के लायक भी नहीं रहता, वो बाथरूम में जा जा रोता है।
<laughs> नहीं नहीं यार, क्या बात कर रहे हो, पंजाब में यार एक से एक बढ़िया आदमी है यार।
ना ना मैं, मैं सारों की बात नहीं करता, एक से एक बढ़िया आदमी बैठे हैं भाई, ईमानदार बैठे हैं, भगवान को अल्लाह को मानने वाले बैठे हैं,
हम्म पंजाब में पंजाब में पंजाब में एक से एक बेहतरीन आदमी है। और हाँ, और देखो सेवा भाव वाली जो बात है वो पंजाब के अलावा मेरे को लगता है और भी जगह है, पर जो पंजाब में है मेरे को लगता है कहीं नहीं है।
बेहतरीन तो है। हाँ।
अभी मुझे कभी फ़ोन आते हैं महाराष्ट्र से, अपने गुजरात से भी फ़ोन आते हैं, तमिलनाडु से, मैं इग्नोर कर देता हूँ, भाई हमें घोड़ी दबाओ, भाई हमें घोड़ी दबाओ।
हम्म हम्म। तो दिला दिया करो ना, आपको बीच में कमीशन मिल जाएगा।
हमें किस बात की कमीशन है कि घोड़ी दबा भी दी, कल उसमें फॉल्ट निकल गया, हमने तो जान देनी है ना, ऊपर जाना है, उसको भी जवाब देना जाके।
तो क्या करने का है यार, वो जवाब तुम्हारे को, वो जवाब तो सबों को ही देना है, जब वो उसके बाद की बाद में देखी जाएगी, आज तो पैसा कमाओ।
हम तो सीधी नहीं, हमें ये पैसा थोड़ा हराम का पैसा थोड़ा खाना है फिर हमने। अगर दबाएंगे तो अच्छी चीज़ दबाएंगे, अगर अच्छी चीज़ लेनी है तो हम तो ऐसा आदमी का नंबर दे देते हैं भाई फ़ोन, अब, अब फिर उसको बोलते हैं भाई इसके थोड़े से घोड़े महंगे हैं, क्वालिटी भी तो भी देगा, ये भी देखो, लाइन भी देगा, अच्छा करेक्टर भी देगा, आने वाले टाइम में आप शो भी लड़ सकते हो उसके साथ।
हम्म हम्म बाकी ये है कि आदमी को खुद को ही थोड़ा सा विचार विमर्श करना पड़ेगा, कौन आदमी अच्छा है और कौन खराब है।
भाई जी मैं देखो बात ऐसी है, जैसे मैं नया आदमी हूँ, मेरे पास मेरे दोस्त के पास है, उसके पास क्लासेस लगानी पड़ेगी जाके, घोड़ा कैसे रखते हैं, घोड़े घोड़े की डेफिनेशन क्या है, ठीक है, घोड़ा सुबह क्या खाता है, घोड़ा दोपहर क्या खाता है, प्रैक्टिस कैसे होती है, इसकी तुम कम से कम दो तीन महीने दूसरे फार्म पे जाके मेहनत करो, तब तुम्हें तम तुम कम से कम घोड़ी रखने के लायक होगे।
हम्म हम्म और मेरे को लगता है देखो कोई सा भी फील्ड हो, घोड़े का ही नहीं, कोई सा भी फील्ड हो, गलत तो मेरे को लगता है कि सब जगह होता है, पर यह कि बचना भी अपने को खुद को ही है, और कोई भी धंधा हो उसमें सारे आदमी कभी गलत नहीं होते।
हाँ गलत सब जगह होता है। आप सभी भाई सभी फील्ड में गलत हो रहा है, पहलवानी में भी गलत हो रहा है, ठीक है, कोई भी करेक्टर लगा लो सभी में ही गलत हो रहा है आज के टाइम में।
हम्म
बचना हमें है भी, हमें काउंटर कैसे करना है आदमी को, हमें काउंटर अटैक कैसे करना है, ठीक नहीं।
हम्म हम्म बिल्कुल। घोड़ों में मेरे को लगता है यार ऐसे बेचारे ईमानदार आदमी भी हैं, कभी कभार तो मैं जाता हूँ ना उनके पास में, तो जितने में घोड़ा लाए उतनी रेट बता देते हैं, फिर सामने वाले को कहते भाई साहब आप क्या दोगे। अब बताओ तुमने जो असलियत रेट बता दी, सामने वाला तो उससे ही कम करेगा। तो मैं कभी कभार कहता हूँ भाई साहब थोड़ी सी तो रेट ज़्यादा बताओ यार, बेचारे ऐसे भोले भी लोग हैं घोड़ा मार्केट में, बताओ।
हाँ। भाई ऐसी बात है, अच्छी चीज़ मिल नहीं रही, ठीक है, अच्छी चीज़ कोई बेच नहीं रहा, जिसके पास अच्छी चीज़ खड़ी है वो नहीं बेच रहा।
हम्म हम्म
टट्टू जितने मर्जी ले लो, बहुत खड़े हैं टट्टू पंजाब में।
नहीं वो टट्टू भी तो यार भगवान की देन है यार।
अरे जो टट्टू है वो मैं कब बोला, टट्टू को तो मैं कुछ और बोले नहीं, टट्टू है तो टट्टू ही बोलेंगे ना उनको।
हाँ हाँ। नहीं तो वो घोड़े वालों की नज़र में है ना, भगवान ने तो सबों को बेचारे ने बराबर घोड़ा ही बना के भेजा है धरती पे।
अरे हम तो मानते हैं ना भगवान ने भेजा है, पर आदमी को अगर मेरे को ठगी बच गई टट्टू दे दिया तो मैं टट्टू ही बोलूँगा ना।
हम्म <laughs> ये बात भी है। <laughs> क्योंकि आजकल इकसठ बासठ के घोड़े तो गिनती में ही नहीं आ रहे ना,
भाई माइंड वॉश बहुत करते हैं, अगर मैं कोई चीज़ ले आएगा आदमी दस बोलेंगे इसका तो ये नहीं पूरा, इसका तो मनिया नहीं पूरा, इसका तो बाल बोबरी ऊपर जा रही है कोई नीचे जा रही है।
यानी डिमोटिवेट बहुत ज़्यादा हो जाते हैं।
बहुत करते हैं भाई डीमोटिवेशन, इसमें जितना कर दो उतना कर।
तो भाई आपने इस वीडियो के अंदर देखा भाई आरपी करके जो बच्चा है जो इमरान भाई के फार्म पे अभी स्टेबल है, और काजिम घोड़े का इकलौता बच्चा है जो कि पंजाब में है, 500 विनर है। और इस घोड़े की जो कवरिंग फीस है वो भाई इक्यावन हज़ार रुपये है। तो कोई भी भाई अगर अपनी घोड़ी कवर कराना चाहता है तो इमरान भाई का नंबर स्क्रीन पे चल रहा होगा, तो आप इमरान भाई से कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी हम दूसरे पार्ट के अंदर भी हम आपको आरपी जो बच्चा है वो भी दिखाएंगे और इमरान भाई से बहुत सारे सवाल हैं, उनके भी जवाब हम जानने की कोशिश करेंगे। ओके, thank you Imran भाई।
Thank you.